हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं बना रही थी डिनर में लोबिया की फली की सब्ज़ी। कुछ जगहों पर इसे रवास की फली भी बोलते हैं। तो उसी की वीडियो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ कि मैं ये किस तरीके से बनाती हूँ। ये देखिए 10 से 12 मिनट में बनकर तैयार हो जाती है और आप चाहें तो इसे लंच बॉक्स में, चाहें तो ब्रेकफास्ट में और चाहें तो डिनर में किसी भी दाल के साथ आराम से बना सकते हैं। तो आज मैं आप सभी को बताऊंगी मैं ये किस तरीके से बनाती हूँ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैंने ले ली है लोबिया की फली। ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही ताज़ी हैं। देखिए हरी सब्जी में आती हैं, हेल्दी भी होती हैं। तो अब मैं इन्हें बनाऊंगी। ये देखिए सबसे पहले इन्हें चार पांच एक साथ लेके इस तरीके से बिल्कुल बारीक बारीक हम काट लेंगे। देखिए आप जितना बारीक काटेंगे उतना अच्छा इसका खाने का टेस्ट आता है और उतनी जल्दी ये बन जाए। देखिए इस तरीके से मैं अपनी सारी फली को काट लूँगी। यहाँ पर देखिए मैं अपनी फली को काट रही हूँ छन्ने में। इसके बाद मैं इन्हें अच्छे से अच्छे से धोकर रख दूँगी। जब तक कि मैं और बाकी की सामान काटूंगी, जैसे कि आलू काटूंगी, तब तक इनका पानी अच्छे से सूख जाएगा। अब ये हमारी फली कट कर तैयार हो गई हैं। इसके बाद मैं इन्हें धोकर रख दूँगी और तब तक मैं अपने आलू काट लेती हूँ। देखिए आलू भी बिल्कुल बारीक बारीक पीस में मैंने यहाँ काट लिए हैं। आलू को मैंने धोकर अच्छे से छील लिया है और उसके बाद इस तरीके से छोटे छोटे पीस में मैंने सारे आलू अपने काट लिए हैं। आलू भी बिल्कुल बारीक बारीक ही काटने हैं। तो अब ये देखिए इनका पानी भी निकल गया है अच्छे से, धोकर साफ़ हो गए हैं। तो अब फ्राई करने की तैयारी कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए ले ली है मैंने लोहे की कढ़ाई और उसमें चढ़ा दिया है सरसों का तेल। अब जब तक कि हमारा सरसों का तेल गर्म हो रहा है तब तक हम निकाल लेते हैं फ्राई करने के लिए सामान। तो सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ ट्रे में मैंने सबसे पहले ले लिया है जीरा, थोड़ा सा ले लूँगी मेथी दाना और थोड़ी सी ले लूँगी राई। तो यहाँ पर मैं तीन चीज़ें यूज कर रही हूँ फ्राई करने के लिए। जब आप इस तरीके से ये लोबी की फली फ्राई करेंगे तो खाने में बहुत टेस्टी बनेंगी। तो अब ये मैंने डाल दिया है तेल में और ये जब चटक जाएंगे तो उसके बाद डाल देंगे इसमें हम आलू। अब यहाँ मैंने ये आलू डाल दिए हैं। चलाते हुए थोड़ी देर तक इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और आलू को भून लेंगे। आलू हल्का सा भुन जाएगा तो उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक मैंने साबुत लाल मिर्च ले ली है और इसके छोटे छोटे पीस करके इसको डाल दिया है। देखिए मैं लाल मिर्च खाना में खाने में यूज नहीं करती हूँ पिसी हुई, तो इसीलिए मैं साबुत मिर्च ज़्यादा यूज करती हूँ या फिर मैं हरी मिर्च यूज करती हूँ। तो मैं वही रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करती हूँ। अब ये डाल दी है मैंने हल्दी, यहाँ पर डाल रही हूँ धनिया पाउडर, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए, और थोड़ी सी डाल दूँगी हींग। अब चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर दूँगी। देखिए यहाँ पर मैंने नमक नहीं डाला है अभी, क्योंकि अगर मैं स्टार्टिंग में ही नमक डाल दूँगी सब्ज़ी के हिसाब से तो आलू में नमक सारा बैठ जाएगा और हमारी फली में नमक अच्छे से नहीं जाएगा। तो मैं नमक डालूँगी तब जबकि इसमें फली डालकर अच्छे से मिक्स कर दूँगी। अब ये मसाले मिक्स हो गए हैं तो इसके बाद डाल दिए मैंने यहाँ पर कटी हुई अपनी फली और इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे। ये देखिए कलर बहुत अच्छा आ रहा है हमारी सब्ज़ी का। ये फटाफट से सिर्फ एक भाप में ही बनकर तैयार हो जाती है क्योंकि आलू हमारे पक चुके हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा नमक। सब्जी के स्वाद अनुसार नमक डालना है। तो अब ये डाल दिया है मैंने यहाँ पर दो चम्मच नमक। नमक डालने के बाद अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और इसे पाँच मिनट के लिए ढक्कन बंद करके रख देंगे बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर। सिर्फ एक बार भाप लगाने के बाद ही हमारी सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। तो अभी अच्छे से मिक्स हो गई है, इस पर ढक देते हैं हम एक थाली। पाँच मिनट के बाद जब हम थाली को हटाएंगे तो हमारी सब्ज़ी तैयार है। अब ये देखिए मैंने थाली हटा दी है और अच्छे से चलाते हुए देख लेंगे, चेक कर लेंगे सब्ज़ी अब हमारी तैयार हो गई है। सब्ज़ी जब तैयार हो जाए तो उसके बाद डाल दीजिए उसमें थोड़ा सा या तो अमचूर पाउडर डाल दीजिए। मैं अमचूर पाउडर डेली खाने की सब्ज़ी में यूज़ नहीं करती हूँ, मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आंवले का पाउडर। देखिए मैंने घर पर ही आंवले का पाउडर तैयार किया हुआ है। इसी आंवले के पाउडर को मैं सब्जियों में यूज करती हूँ, सूखी सब्जी में, क्योंकि आंवले का पाउडर नुकसान भी नहीं देता है और स्किन के लिए और हमारी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो इसीलिए मैं किसी भी सूखी सब्जी में आंवले का पाउडर ही यूज करती हूँ। आप चाहें तो अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं और चाहें तो थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर गरम मसाला भी यूज नहीं किया है क्योंकि मैं डेली यूज के खाने में मसाले बहुत ही कम डालती हूँ। अब ये देखिए सब्जी हमारी सर्व करने के लिए तैयार है। जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ कि लोहे की इस कढ़ाई में सब्जी बनाने के बाद उसे फटाफट से किसी दूसरे बर्तन में निकाल लीजिए, नहीं तो उसका कलर चेंज हो जाएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए।